दोस्तों सौगत है हमारी यूटूब चैनल पे आज हम आपको बताएंगे कि लिब्रे ओपीज को किस तरीके से आप इस्टॉल कर सकते हैं और क्या प्रोसेस होता है इसके डाउनलोड करने का तो चलिए यहां पे देखते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है कोई भी एक ऐसे कर लेना है जैसे देखिए हमने याप एक ब्रावजर ओपेन कर ली है जो कि खो मैं अब इसमें आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना लिब्रे ओप शुर्ड नमल तरीके से अब खो अन्ित आप घरीट करना है और इसमें का यहां ॉपिस, लिपर शुल अर्छ मिख सब इसमें आप जायेंगे तो बहुत सारे इसके वर्जन मिल जायेंगे लेकिन आपको अगर download करना चाहते हैं तो download करने के लिए आपको ऐहां पर जो second वाली link पर लिखा हुआ है download liberi office इस वाले पर आपको click करना है, आप जैसे इस पर click करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से interface दिखने के लिए मिल जाएगा, अब आपको यहाँ पर नीचे scroll करकर आना है, और नीचे scroll करकर आने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है Download LibreOffice, तो यहाँ पर देखिए अलग अलग इसके वर्जन दिये हैं, आप जिस भी वर्जन में डाउनलोड करना चाहते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम आप कोई दूसरा यूज करते हैं, तो यहां पर देखें, इस छोटे से चेक पर आप क्लिक करिए, और यहां से जो आपका हैं, तो आप 32-bit का यूज करिए, अगर आपका 64-bit का है, तो आप 64-bit का यूज करिए, आप इसमें जैसे किलिक करेंगे, तो यहां पर नीचे आपका एक डाउनलोड आ जाएगा, अब डाउनलोड आने के बाद आपको क्या करना है, अगला प्रोसेस, चलिए उसको किया है, आपको हम दिखा भी देते हैं, तो देखें, हमने यहां पर पहले स्टॉल किया है, इसको हम सो कर लेते हैं, तो यहां पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसको इस्टॉल करते हैं, तो इस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इस पर आपको राइट क्लिक करन तो अभी आपको एक dialogue box open होगा, इसको हम close कर देते हैं, इसको हम easy तरीके से close कर देते हैं सारे, क्योंकि अब देखिए इस तरीके से आपको first time interface दिखने के लिए मिल जाएगा, अब आपको क्या करना है, यहां पर देखिए आपको बस normal तरीके से next पर click करना है, first step, और second step में आपको फिर एक बार all next करना है, अभी यहां पर देखिए कुछ चीजे हमारे यहां पर दिये हैं, अगर आप इसको access करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, तो यहां पर हम क्या कर रहते हैं, इनको check कर लेते हैं, और इसके बाद install कर देते हैं, देखिए अब हमारा क्या है, लिब्रे ओफिस इस्टाल हो रहा है, अभी कुछ टाइम लग सकता है install होने में, क्योंकि थोर से इसका जो फाइल होती है, बहुत ज्यादा होती है, इसलिए install होने में थोर से टाइम लगता है, तो देखिए अब क्या होगा कि यहां पर देखिए डाइलोग बॉक्स ओपन ह कि अगर आप इसको start करना चाहते हैं, तो start कर सकते हैं, तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, हम इसको कर देते हैं, ok कर देते हैं, देखिए हमने इसको ok कर दिया है, अब जैसे हम ok करेंगे, तो यहां पर क्या होगा कि धीरे धीरे यहां पर download हो जाएगा, इसकी file इसमें पैकेज है, यहां पर कुछ टाइम लग सकता है, आप वेट कर लिजिएगा, उसके बाद आपको किस तरीके से स्टार्ट करना है, किस तरीके से काम करना है, आगे हम बताते हैं, तो आप जैसे इसको style इसका process चालो हो जाएगा तो आपको desktop पे आप choice किये थे shortcut तो देखिए यहाँ पे desktop पे shortcut भी आ गया है और भी आगे process धिरे-धिरे हो जाएगा आप देखिए register font हो रहा है इसके, इसके कुछ font style है यह भी सारे उसको access कर रहा है तो इस सारे जब complete हमारे process हो सरवल मिनट से यानि इसमें कुछ time लग सकता है आप उसको easy तरीके से wait कर सकते हैं क्योंकि अगर आप इसको cancel कर देंगे तो इसका जो आप setup है उसे अच्छे तरीके से install नहीं कर सकते हैं इसलिए कोई भी आप application, software install करें उसको आप back मत करें क्योंकि उसमें क्या होती है जो file ह क्रेस हो सकती है यह चीज आपको हमेशा ध्यान रखना है तो यहां पर देखें अभी कुछ time लग रहा है अब देखें यहां पर हमारा easy तरीके से complete setup हो गया है अब यहां से दे दिया है installation wizard complete यहां से देखें हमारे complete हो गया है अब आपको क्या करना है यहां पर finish पर click कर देना अगर आप इसको restart करना चाहते हैं तो yes पर click करें नहीं तो no पर click कर देजी क्यूंकि इस time हम recording कर रहे हैं इसलिए हम no पर click कर देते हैं देखें हमने यहां पर no पर click कर दिया है अब हम आपको open करकर दिखाते हैं कि की तरीके से हमें use करना है इसको तो आपको एक interface उसका दिख भी कर सकते हैं तो देखें हम desktop पर भी इसको ला दियें shortcut तो आप नीचे देखेंगे आपके desktop पर आ जाएगा तो आप इसको double click करेंगे तो अभी open हो जाएगा जब open होगा तो हम आपको जो PPT में दिखाये थे उसी तरीके से आपको दिखने के लिए मिल जाएगा तो यहां यहां पर देखें open हो रहा है तो यहां पर देखें open हमारा हो रहा है Libre Office और बहुत ही अच्छा लगता है इसका जो look है यहां पर देखें open हो गया इसको हम थ्वा से बड़ा कर देते हैं यहां से क्योंकि थ्वा से अच्छा दिखेंगा सारे clear दिखेंगे यहां पर देखें इस्टार्टर तो थ्वा से टाइम लग सकता है तो देखे यहांपर हैं यहांपर हमारा open हो गया है अब इस तरीके से आपको interface दिखने के लिए मिल रहा है जिस तरीके से हम आपको PPT में दिखाए थें इसी तरीके आपको interface एकदम दिखेगा, अब आपको कैसे इसको use करना है, तो यहाँ पर देखिए, इस तरीके से हम आपको दिखाये थे, अब एक किस तरीके से काम करते हैं, इसको देख लिजे सबसे first में, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, यह हमारा है, first में यहाँ पर file, इसमें file से related है इसमें कुछ tool है, इसके बाद help है, अब इसमें सबसे first point आता है open file, देखिए open file का मतलब है, अगर आपका पहले से कोई file बनी है, तो आप यहाँ से easy तरीके से open कर सकते हैं, second number पर आता है remote file, remote file का मतलब आप अगर उसे किसी server पर रखे हैं, तो आप यहाँ से भी क्या कर सकते इसको open कर सकते हैं, recent document इसका मतलब क्या होता है कि अगर आप कोई file अभी बना है, उसको आप जैसे बंद कर दीए अपने program को, library office को, तो आप यहाँ से जाकर आप easy तरीके से open कर सकते हैं, इसमें और अच्छा template, अगर आप template कोई किसी चीज का बनाना चाहते हैं, तो यहाँ स option देखिए, आप एक create, create दिया हुआ है, यह सारे हमारे 6 application है, जो आप इसमें create कर सकते हैं, पहला हमारा है writer, second पर आता है kals, impress, draw, math, उसके बार database, यह सारे हमारे application है, तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा, अब हम आगे आपको बताएंगे कि इसको चलाना कैसे है, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, अगर आपको कोई भी दिक्कत होगी, तो आप नीचे comment में जरूर करिएगा, अगर download से related, अगर ज्यादा problem होगी, तो नीचे हम इसका link भी देदेंगे, आप वहाँ से भी direct जाकर download कर लीजिएगा, तो आपको अच्छा वीडियो लगे तो लाइक जरूर करिएगा, thanks for watching